Hello everyone, welcome back to our channel आज हम पढ़ेंगे class first का chapter लालू and पीलू ये story एक मुर्गी और उसके दो बच्चे की हैं तो चलिए story को start करते हैं इसको ध्यान से सुनिया और enjoy कीजिए story को और अगर आप मेरे channel पे new हैं तो channel को subscribe कीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो please वीडियो को like भी कीजिए तो चलिए अब हम start करते हैं तो जैसे जैसे मैं read करती हूँ आप भी मेरे पीछे पीछे read कर सकते हैं जिससे कि आपके reading practice हो जाएगी और आपको chapter अच्छे से समा जाएगा तो आप इसके question answer easily कर सकते हैं ठीक है तो चलिए अब हम start करते हैं यहाँ एक मुर्गी है जिसके दो बच्चे थे लालू एन पीलू चिक्स का मतलब क्या होता है मुर्गी के बच्चे को हम बोलते हैं ठीक है जिनको हम चूजे बोलते हैं तो यहाँ एक मुर्गी है और उसके दो चूजे हैं एक का नाम लालू था और एक का नाम पीलू था लालू वाज रैड, he loved red things तो लालू कैसा था लाल रंका था जैसे कि आप इस पिक में देख सकते हैं लालू लाल रंका था और उसको लाल चीज़ें बहुत पसंद थी लवड का मतलब क्या होगा यहाँ पसंद और red things means लाल चीज़ें पीलू वाज यलो, he loved yellow things और पीलू जो था वो पीले रंका था और उसको पीली चीज़ें बहुत पसंद थी ठीक है, जैसे कि आप एक में देख सकते हैं एक है red और एक है yellow वन डे लालू saw something on a plant एक दिन लालू ने एक पौधे पर कोई चीज़ देखी plant means क्या होता है? पौधा और something means होता है कोई चीज ठीक है, तो लालू ने एक पौधे पर कोई चीज़ देखी it was red, he ate it up और वो कैसी थी? वो लाल रंगी थी तो उसने उसको खा लिया, जैसे कि आप जानते हैं कि लालू को लाल चीज़ें बहुत पसंद थी तो जैसे ही उसने पौधे के ऊपर कोई लाल चीज़ देखी उसने फटा फट उसको खा लिया it, यहाँ eat का second form है यानि खाना ही होता है eat means खाना होता है न, eat का मतलब भी खाना होता है oh no, it was a red chili it was very hot अरे नहीं, यह तो लाल मिर्ची निकली वो अधे के उपर क्या थी? एक लाल मिर्ची थी जो की बहुत तीखी थी very hot का मतलब होगा बहुत तीखी, जैसे हम कोई मिर्ची वाले चीज खा लेते हैं तो जो मिर्ची का जो स्वाध होता है न, उसको क्या बोलते हैं तीखापन बोलते हैं, तो यहाँ वही चीज होती है, वैसे तो hot means गर्म होता है लेकिन यहाँ क्या कहा जाएगा तीखापन, ठीक है, तो वह बहुत तीखी थी लालू's mouth started burning, तो लालू का जैसे उसने मिर्ची खाई, तो लालू का मुह जलना सुरू हो गया burning यानि, जलना, ठीक है जलना कैसे सुरू हो गया, जैसे हम कोई तीखा खा लेते हैं, कोई भी मिर्ची वाले चीज खा लेते हैं, तो हमें क्या लगता है कि जल्दी से हम पानी पी लें, तो हमारा मुह जलने लगता है, तो उसी को यहां burning बोला गया है, ठीक है he screamed, और फिर वो चिलाया scream means क्या होता है, चिलान ठीक है, उसके बाद है देखी, mother hand came running, पीलू came to, पीलू said I will get something for you पीलू brought a yellow ladu फिर वैसे ही, वो चिलाया तो उसकी मा, मुर्गी दोड कर आई, running means क्या होता है, दोडना या भागना और के means होता है, आना, ठीक है पीलू came to, to means होता है भी, तो पीलू भी आया, ठीक है, पीलू ने कहा कि मैं तुम्हारे लिए कोई चीज लेकर आता हूँ, पीलू brought a yellow ladu, पीलू क्या लेकर आया, एक पीले रंका ladu लेकर आया, जैसे कि आपको पता है कि पीलू को पीली चीज पसंद है, तो वो पीला ladu लेकर आया, ठीक है, ब्रॉट means क्या होता है ठीक है, एंड उसके बाद है लालू, गौवल्ड अब दा लड़ू his mouth stopped burning पीलू जैसे ही लड़ू लेकर आया लालू ने उसको निगल लिया गौवल्ड अब का मतलब क्या होता है निगलना, गपक लेना ठीक है, his mouth stopped burning तो फिर जैसे ही उसने लड़ू खा लिया तो उसका जो मूँ है वो जलना बंद हो गया जो जल रहा था तीखे पन की वज़े से उसने, जैसे हम कोई भी तीखा खा लेते हैं उसके बाद कोई चीनी या कोई मीठी चीज खा लेते हैं तो जलना बंध हो जाता है तो यहां भी उसने जैसे लड्डू खाया तो उसका मुझ जलना बंध हो गया Mother Hand and Lalu kissed Pilu फिर जो उसकी मा मुर्गी थी और Lalu था उसने Pilu को किस किया क्यों किया क्यों कि लड्डू लेके आया और उसका मुझ जलना बंध हो गया और यह स्टोरी किस ने लिगी है विनीता कृष्णाने ठीक है तो आई होब यह आपके स्टोरी बहुत अच्छी लगी होगी मुझे तो बहुत अच्छी लगी आप भी मुझे बताईएगा कैसी लगी तो इसमें हम पहले न्यू वर्ड्स तेक लेते हैं chickens होते हैंेजुजए यानि मुर्गी के बच्चे हैं मीज होता ही ही हम वैसे तो करने हैं यहह तीक है कि भी कह सकते थीक है फ्लंड मीज होता है पाओधा yellow यानि यल्लो कलर जो रंग होता है पीला रंग उसको यल्लो बोलते हैं लेट्स रीड में आपको ये सेंटेंस सिर्फ रीड करने हैं फर्स्ट है I love plants and second है the chicks rent to their mother ठीक है अब हम देखो इसके रिटर्न में word meanings देख लेते हैं प्लस question answer और exercise भी देख लेते हैं बने रही है मेरे साथ तो ये word meanings हो जाएंगी hand means होती है मुर्गी, chick means होता है चूजा यानि मुर्गी का बच्चा plant means पौधा, eat यानि खा लिया, ये eat का second form होता है चिली यानि मिर्च, burning यानि कुछ खा कर मूँ का जलना या जलना जैसे इस chapter में उसने कुछ तीखा खा लिया था, यानि तीखी मिर्ची खा लिया थी इसलिए यहाँ पर burning का use किया गया है, थीक है वैसे burning में चलना भी होता है screamed means होता है चिलाना, govled up का मतलब होता है निगलना या निगल लिया, थीक है जैसे हम गपक लेते हैं, उसी को हम govled up बोलते हैं अब हम इसके question answers देख लेते हैं, reading is fun में question first है name the chicks in the story, यानि story में जो chicks हैं, यानि जो मुर्गी के बच्चे हैं, उनका नाम बताईए तो उनका नाम क्या था, लालू and पीलू are the names of the chicks in the story यानि जो chicks थे, यानि चूजे थे, उनका नाम लालू and पीलू था, चाहें तो आप सिर्फ लालू and पीलू लिख सकते हैं ठीक है, उसके बाद है next question, who liked yellow things, इस story में पीली चीजें किसको पसंद थी तो आंसर हो जाएगा, पीलू liked yellow things, यानि पीलू को पीली चीजें बहुत पसंद थी ठीक है, अब third question है, what did लालू eat one day, लालू ने एक दिन क्या खा लिया था तो इसका आंसर हो जाएगा, लालू ate a red chili in one day, मतलब लालू ने एक लाल मिर्च खा ली थी ठीक है न, एक दिन उसने क्या किया था, लाल मिर्च खा ली थी, red chili का मतलब होता है, लाल मिर्च लेट्स टॉक में पूछा गया है question, पीलू ब्रॉट अ येलो लड़ू for लालू, what are the other things पीलू कोड़ है ब्रॉट that are both yellow and sweet, name at least two, example a mango तो जो पीलू था, वो पीला लड़ू लेकर आया था लालू के लिए, जैसे उसका मुह जलने लगाता तो आपको ये बताना है कि, और कौन सी चीजे वो ला सकता था, कोई भी दो चीजे ऐसी बताना है जो पीले रनकी भी हो और मेठी भी हो जैसे कि example के नो ने बताया है कि mango हो सकता है आप कोई भी दो का नाम बताना है आपको ठीक है तो ऐसे आप answer लिख सकते हैं पीलू could have also brought banana and pineapple for lalu मतलब वो बनाना भी ला सकता था और pineapple भी ला सकता था इन दोनों में से वो कोई भी चीज ला सकता था या sweet corn भी होते जो लाल इन हिंदी येलो इस कॉल्ड़ पीला वाट दो यू कॉल दीस कलर इन यूर ओन लेंग्विज में जैसे कि आप Tamil में क्या बोलोगे गुजराती में क्या बोलोगे मतलब आप जहां भी रहते हो तो आपको अपनी लेंग्विज में बताना है कि इन कलर्स को आप क्य आपको जो नीचे मुर्गी के बच्चे है नाम बताना है वो भी colors के according जैसे कि इस story में था red color का चूजा था यानि red color का मुर्गी का बच्चा था उसका नाम कहा था लालू यानि red means होता है लाल तो उसका नाम रख दिया लालू ऐसी हमें नीचे जो कुछ पिक्चर दी है उनके according उनका नाम रखना है जैसे कि दो का तो हमें दिखाए यह लालू और पीलू अब यह जो blue color किये तो इसका क्या हो सकता है blue means होता है नीला रंग तो इसका नीलू रख सकते हैं जैसे कि black है तो आप बोल सकते हैं blacky यह मतलब कुछ भी नाम रख सकते हैं लेकिन colors के according होना चाहिए ठीक है ना तब next question देखते है next question है let's write match the chicks to the eggs they have hatched from one has been done for you trace the letters on the x a e i o u अब यह आपको चूजे देख रहे होंगे यानी मुर्गी के बच्चे देख रहे हैं जो कि अंडे से अभी अभी बाहर निकले हैं अब हमें यह बताना है कि नीचे यह जो अंडे हैं इनमें से कौन सा चूजा कौन से अंडे से निकला था समझ आया तो इसमें letters लिखे हैं हर एक चूजे के उपर letters लिखे हैं जैसे कि A, E, I, O, U तो हमें letters के according इनको match करना है अब जैसे यह first अंडा है तो इसमें पहले हम pressing करेंगे यानी line कीचेंगे जो भी letter लिखा है वो लिखेंगे E लिखा हुआ है तो E को हमने इस से join किया है उसके बाद है U तो यहां U लिखें यह को इस से join कर देंगे and then उसके बाद है I, I को इस से join कर देंगे and then उसके बाद O, O को इस से join कर देंगे तो यह हमारी matching हो जाएंगी और A, E, I, O, U को हम bobbles बोलते हैं ठीक है अब next है let's draw, let's draw में क्या करना है trace and color these flowers अब आपको इसमें tracing करनी है ठीक है जैसे कि यह flower है तो इ जैसे बिंदी छपी होगी है उनके उपर आपको pencil से draw करना है तो आप इसको अपने book में कर लीजिएगा है ना इस क्योंकि इसमें सही से नहीं होगा यह screen पे है तो यहाँ सही नहीं होगा आप लोग book में करना तो बहुत अच्छे से हो जाएगा ठीक है so इन flowers को आपको आप इसमें आपको color भी फिल करने है plus pressing भी करनी है यानि यह dot है इसके उपर line से अच्छी से इन flower को बनाना है ठीक है अब उसके बाद हम next देख लेते हैं mother hand and the chicks यह story दी गई है जिसे आपको act करना है मतलब आपको करके बताना है acting यानि ना तक की तरह आपको करना है कोई एक mother hand ब बच्चे बन जाना यानि चूजे बन जाना ठीक है तो इस story में देखिए story में है एक mother hand है यानि एक मुर्गी है और उसके 4 chicks हैं यानि मुर्गी के बच्चे हैं तो mother hand क्या बोलती है अपने बच्चों को come to me chicks I want you here तो mother hand अपने बच्चों को बुलाती है और कहती है कि यहाँ आओ बच्चो मैं तुम्हें यहाँ चाहती हूँ देखिए यह जो बना हुआ है इसका जो arrow है वो मुर्गी की तरफ है यानि यह मुर्गी बोल रही है यह जो cloud बना हुआ है इनको cloud बोलते है तो यह मुर्गी की तरफ है यानि यह जो dialogue है वो कौन बोल रहा है यह मुर्गी बोल रही है ठीक है और उसके बाद उसके बच्चे क्या बोलते हैं यह चार बच्चे आ जाते हैं बोलते है what do you want mother आप क्या चाहिए माँ आपको क्या चाहते हो आप यह उसके बच्चे बोल रहे हैं देखिए arrow इसी की तरफ है what do you want mother आप क्या चाहते हो माँ फिर यह जो मुर्गी है वो क्या बोलती है look at me do what I do down and up, up and down फिर मुर्गी कहती है कि मुझे देखो look at me का मतलब है मुझे देखो मैं जैसा करती हूँ तुम लोग भी वैसा करो down and up यानि नीचे and फिर उपर and up and down यानि उपर and फिर नीचे तो उसकी माँ अपने बच्चों को सिखाती है कि मैं कैसा करती हूँ आप भी वैसा ही कीजिए so उसके बाद है mother mother I can do what you do look at me down and up, up and down तो उसमें से एक बच्चा आके बोलता है एक चूजा आके बोलता है mama देखो जो आप कर सकते हो न वो मैं भी कर सकता हूँ देखिए मुझे down and up यान नीचे and उपर, up and down यानि उपर, नीचे down means क्या होता है नीचे, up means होता है उपर ठीक है उसके बाद है look at me checks do what I do, up, down ओहो फिर उसमें से red color का जो चूजा है वो आता है और वो कहता है कि मुझे देखो checks यानि मुझे देखो जो भी दूसरे बच्चे है न उनसे कहता है कि मुझे देखो जैसा मैं करता हूँ वैसे करो up, down वो ऐसे बोलता है उपर, नीचे ओहो अरे, अरे क्या होता है वो गिर जाता है जैसे ये देखी इस पिक में जैसी वो ऐसी चीज़े करता है और वो गिर जाता है mother, mother the water, the water Percy is down down in the water फिर ये जो बच्चे हैं भाग के जा रहे है अपनी मा के पास और कहते है मा, मा, पानी, पानी Percy नीचे गिर गया पानी में गिर गया मतलब वो अपनी मा को जाके बताते है इसका सायद नाम Percy है कि Percy पानी में गिर गया है ठीक है उसके बाद उसकी मा आ जाती है देखिए ये मा आ गई उसकी, तो आप परसी, और ये परसी, फिर उसको ऐसे बोलती है, तो कैसे गिर गए, मतलब उसका कहने का मतलब ये होता है, देखिए अभी तो कोई क्लासिस शल नहीं रही है, विकॉज अफ कोरोना वाइरस, तो आप ये एक्ट घर पे कर सकते हैं, जैसे कि आपकी मदर हैं, तो आप उनको मदर हैं बना दीजिए, और उनके जो बच्चे हैं, चार बच्चे, आपने भाई बैनों को उनकी चूजे बना दीजिए, मतलब मुर्गी के बच्चे वो बन जा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप मेरी चैनल पर न्यूँ हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, और जादा से जादा मेरी वीडियो को शेर कीजिए, थैंक्यू फॉर वाचिंग